गूंजता रहे सदियों तक ऐसा अंजाम कर देंगे। 17 जुलाई 2022 तक अपना हर क्षण NEET तेरे नाम कर देंगे। दोस्तों, मैं Lalit Soni, team botany CLC Sikar. जैसे कि आपको पता है, दंगल Test Series के अंदर आज हम लोग सोल्व करने जा रहे हैं फोर्थ दंगल, और इस फोर्थ दंगल के अंदर क्वेश्चन नंबर 151 से 200 तक जो BOTANY के फुल सिलेबस के क्वेश्चंस है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस पूरे पेपर के अंदर लिया गया हर एक क्वेश्चन, इस पूरे पेपर के लिए अंदर लिया गया हर एक ऑप्शन हमने एनसीईआरटी से लिया है, ताकि आप में इतना कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाए कि आप जब NEET का एग्जाम दो तो उसमें हर एक क्वेश्चन, उसमें हर एक ऑप्शन आपके पहले से देखे हुए हो, आपने पहले से यहां पे सोल्व किए हो। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 151 से। All living phenomena occurs due to A which result in emergent properties at B level of organization. जब हम बात करते हैं सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन की, तो अपने को पता है कि सबसे पहले यहां पर क्या होगा, सेल, उसके बाद में बहुत सारी सेल्स जब मिलती है तो आप कह सकते हैं फॉर्मेशन किसका होगा, टिश्यू का। Then after tissue जो है उस टिश्यू से फॉर्मेशन किसका हो जाएगा, ऑर्गन का। ऑर्गन के बाद में आप कह सकते हैं ऑर्गन सिस्टम, और उसके बाद में बॉडी का फॉर्मेशन होगा। याद रखना बच्चों, टिश्यू का कैरेक्टर कौन सा होगा, टिश्यू का कैरेक्टर वैसा नहीं होगा जैसा सेल का कैरेक्टर है, बल्कि सेल्स आपस में इंटरेक्शंस करती है, और जब सेल्स आपस में इंटरेक्शन करती है तो इंटरेक्शन के बाद में जो कैरेक्टर डेवलप होगा वो कैरेक्टर किसका होगा, टिश्यू का होगा। सेम टू सेम ऑर्गन का जो कैरेक्टर है वो टिश्यू पे नहीं डिपेंड करता, बल्कि टिश्यूज के अंदर जो इंटरेक्शंस होता है उस इंटरेक्शन का जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट किसका होगा, वो कैरेक्टर किसका होगा, ऑर्गन का होगा। मतलब हर अगले लेवल का जो कैरेक्टर होता है वो उसके लोअर रैंक, लोअर कैटेगरीज के अंदर इंटरेक्शंस करने के बाद में डेवलप होगा। तो आप यहां पर कह सकते हैं कि all living phenomena occurs due to interactions. Interactions के बाद ही बच्चों हम कह सकते हैं वो फेनोमेना क्या होगा, डेवलप हो पाएगा। ठीक है, ये अपने सामने कंडीशन है। इसके बाद में आगे बात करें, result in emergent properties at B level of organisation, इसका क्या हो जाएगा, higher level of organisation. Interactions करने के बाद में जो प्रॉपर्टी डेवलप होगी, इंटरेक्शन का जो रिजल्ट होगा वो रिजल्ट वास्तव में कैरेक्टर किसका है, नेक्स्ट लेवल का है। समझ रहे हैं? तो आंसर यहां पे हो गया थर्ड ऑप्शन। ठीक है, आगे देखते हैं इसके बाद में next question, क्वेश्चन नंबर 152, विषाणु में है वायरसेस are. देखें तो वायरस वगैरह जो होते हैं वो कैसे होते हैं? आप कह सकते हैं अविकल्पी परजीवी, मतलब obligate parasite, obligate parasite, facultative parasite या फैकल्टेटिव पैरासाइट। बच्चों कोई भी जो वायरस होता है, अगर उस वायरस को सर्वाइव करना है, अगर वो वायरस लिविंग कैरेक्टर शो करना चाहता है तो उसको किसी न किसी होस्ट की नीड होगी। याद रखना, यहां से क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि क्या हम किसी वायरस को कल्चर मीडियम के अंदर जिसमें सेल अवेलेबल नहीं है वहां कल्चर करा सकते हैं? नहीं करा सकते, क्योंकि वायरस जो है वो ऑब्लिगेटरी पैरासाइट है। दो वर्ड यहां पर ध्यान रखना, ऑब्लिगेटरी, ऑब्लिगेटरी का मतलब होता है ऑलवेज, फैकल्टेटिव, फैकल्टेटिव का मतलब होता है सम टाइम। तो आप मुझे बताओ वायरस जो है उस वायरस को लिविंग कैरेक्टर शो करने के लिए होस्ट की नीड होगी ही होगी। मतलब बच्चों हर एक वायरस कैसा होगा? ऑब्लिगेटरी पैरासाइट होगा। सर्वाइव करने के लिए, लिविंग होने के लिए उसको एक ही चीज चाहिए, वो है उसका होस्ट। ठीक है, तो अपन कह सकते हैं यहां पे वायरस कैसा हो गया? ऑब्लिगेटरी पैरासाइट हो गया। W M Stanley showed that virus could be, तो बच्चों सबसे पहले जो स्टानले है उसने क्या किया था? स्टानले ने किया था क्रिस्टलिफिकेशन, उसने किया था क्रिस्टलाइजेशन, किसका? वायरस का। तो यहां पे आ गया W M Stanley showed that virus could be crystallized and crystal consist of largely. तो बताओ बच्चों क्रिस्टल में क्या होगा? लिपिड नो, पूरे वायरस में लिपिड नहीं होता। Protein yes, carbohydrate no, lipid no. तो बच्चों यहां पे आंसर कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। तो वायरस जो है वो याद रखना कैसा होता है? वायरस होता है यहां पे ऑब्लिगेटरी पैरासाइट। वायरस कैसा होगा? ऑब्लिगेटरी पैरासाइट होगा। इसका मतलब यह है कि एक वायरस सर्वाइव करने के लिए उसको एज ए पैरासाइट बनना ही होगा। दूसरी बात, एनसीईआरटी लाइन आप सब जानते हैं कि स्टानले ने क्या किया था? क्रिस्टलिफिकेशन किया था, क्रिस्टलाइजेशन किया था। और क्रिस्टलाइजेशन के अंदर हमने देखा कि वायरस के अंदर मेनली बच्चों क्या होता है? प्रोटीन होती है और उसके अंदर as a core nucleic acid होगा। याद रखना बच्चों, वायरस में या तो सिर्फ डीएनए होगा या वायरस में सिर्फ आरएनए होगा, दोनों कभी एक साथ नहीं हो सकते। आंसर यहां पे second option. Next question number 153, monerans जो अनेक जुगाली करने वाले पशुओं के आंत में पाए जाते हैं तथा जैव गैस के उत्पादन के लिए जिम्मेदार होते हैं वे हैं। Monerans that are present in gut of several ruminant animals and responsible for the production of biogas. तो देखो बच्चों यहाँ पे बायोगैस की बात अगर आ रही है तो आपको पता होना चाहिए कि बायोगैस में क्या-क्या होता है। बायोगैस के अंदर जो मेन कंपोनेंट होता है वो मेन कंपोनेंट आप यहां पर कह सकते हैं मेथेन होता है, वो बच्चों यहां पर सी एच फोर होता है।
क्या होता है वो यहाँ पर? मेथेन, वो यहाँ पर सी एच फोर होता है। और इसके अलावा यहाँ पे सी ओ टू भी है, हाइड्रोजन गैस भी होती है, एच टू एस भी होता है, ठीक है। तो बायोगैस का प्रोडक्शन करने के लिए जो रूमिनेंट एनिमल्स है उनकी गट्स के अंदर जो बच्चों यहाँ पर, ए, होते हैं वो वास्तव में क्या होते हैं? फेलोजन नो। बच्चों फेलोजन जो है वो कोई बैक्टीरिया नहीं होता। फेलोजन तो याद करो कोर कैम्बियम का दूसरा नाम है। हेलोफिल नो, एसिडोफिल नो। इसका बच्चों करेक्ट आंसर कौन सा है? मिथेनोजन। जन का मतलब है जनरेट करने वाला, मीथेन को जनरेट करने वाला। तो याद रखना मीथेन गैस जो होती है जो कि मेन पार्ट किसका है? बायोगैस का। तो बायोगैस का प्रोडक्शन करने वाला यहां पर कौन है? मिथेनोजेंस है। ओके स्टूडेंट्स, इसका आंसर कौन सा हो गया? Second option. आओ आगे देखते हैं नेक्स्ट। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 154, बिल्कुल देखें हेटेरोसिस्ट विशिष्ट, हेटेरोसिस्ट is specialised. Heterocyst की बात अपन यहां पे करें तो आपको पता है, जैसे मान लो अपने सामने एक एग्जांपल, एक डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर इस तरीके से यूं। ये बच्चों यहां पर आप कह सकते हैं नोस्टोक का डायग्राम है। बच्चों इसमें कुछ सेल्स ऐसी हुआ करती है जिसकी सेल वॉल काफी थिक होती है और इन सेल्स को आप लोग क्या कहते हो? हेटेरोसिस्ट कहते हैं। याद रखना साइनोबैक्टीरिया जो होता है, साइनोबैक्टीरिया फोटोसिंथेटिक होता है। साइनोबैक्टीरिया सारे फोटोसिंथेटिक होते हैं, all cyanobacteria are photosynthetic type. लेकिन कुछ साइनोबैक्टीरिया जैसे नोस्टोक, जैसे एनाबिना, जैसे ओसिलेटोरिया, ये ऐसे साइनोबैक्टीरिया है जो फोटोसिंथेसिस तो करेंगे करेंगे, लेकिन फोटोसिंथेसिस करने के अलावा उसमें कुछ स्पेशल सेल भी होती है और ये special cells dear students, dearest students, वास्तव में कौन है? हेटेरोसिस्ट सेल होती है। तो देखो बाकी की जो सेल्स है वो तो फोटोसिंथेसिस शो करेगी जो कि हर साइनोबैक्टीरिया करता है, लेकिन ये स्पेशल सेल जो कुछ साइनोबैक्टीरिया में होती है हेटेरोसिस्ट सेल है और ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है। तो हम कह सकते हैं कि heterocyst cell is specialised nitrogen fixing cell found in some cyanobacteria. बिल्कुल नाइट्रोजन फिक्सेशन करेंगी और सम साइनोबैक्टीरिया में ये होगी। Nitrogen fixing cell convert atmospheric ammonia to nitrogen gas, no. ये बच्चों यहां पे आप कह सकते हैं रोंग आ गया। अमोनिया से नाइट्रोजन का फॉर्मेशन करना, अमोनिया से नाइट्रोजन का फॉर्मेशन करना, ये डीनाइट्रिफिकेशन आप जरूर इसको कह सकते हो, ये कोई नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं है। Phosphorus fixing cell, no, wrong हो गया। Nitrogen fixing cell found in all cyanobacteria, no. सारे साइनोबैक्टीरिया में फोटोसिंथेसिस होता है, लेकिन बच्चों ऑल साइनोबैक्टीरिया के अंदर आप कह सकते हैं नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं होता। Then correct answer is first option. Next question number 155, यूग्लिनोइड्स के वर्णक किस वर्णकों के समान होते हैं? देखो बच्चों, यूग्लिनोइड्स जो है बेसिकली वो किसके अंदर आता है? प्रोटिस्टा के अंदर आता है। किसमें आता है? प्रोटिस्टा में आता है। प्रोटिस्टा के अंदर क्राइसोफाइट और डायनोफ्लैजिलेट, इनमें तो होता है क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और कैरोटिनोइड्स वगैरह होते हैं। लेकिन ये जो अपने सामने युग्लिना होता है, यूग्लिनोइड्स, ये जो बच्चों अपने सामने क्या है, यूग्लिनोइड्स होता है, इस युग्लिना के अंदर याद रखना क्लोरोफिल ए के साथ साथ क्लोरोफिल बी भी होता है। क्लोरोफिल ए और बी का होना ये हायर प्लांट्स का कैरेक्टर है। मतलब युग्लिना के अंदर जो पिगमेंट होते हैं कौन से होते हैं? क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी। ये बच्चों पिगमेंट कैसे होते हैं? Just like higher plants. Then यहाँ पे आंसर की बात मैं अगर करूं तो हो गया लोअर प्लांट्स मतलब एल्गी नो, थैलोफाइटा एल्गी हो गए, higher plants yes, photosynthetic prokaryotes no. तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। एनसीईआरटी की बच्चों लाइन ली यहाँ पर ताकि आपका कॉन्फिडेंस डेवलप हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 156, पादप शरीर का, पादप शरीर का युग्म का चयन कीजिए जो अगुणित अवस्था को प्रदर्शित करता है। Select pair of plant body represent haploid condition. Haploid condition आपको यहां पर बतानी है। राइजोइड है, फुट है, सीटा है, कैप्सूल है, ये सब है। तो देखो बच्चों सीधी सी बात, अगर यहाँ पे राइजोइड आ गया और फुट सीटा कैप्सूल आ गया, इसका मतलब वो आपको ब्रायोफाइटा जो है उस ब्रायोफाइटा की ओर इंडिकेशन करना चाह रहा है। इंडिकेशन किसके तरफ कर रहा है? ब्रायोफाइटा की तरफ कर रहा है। ब्रायोफाइटा के अंदर कुछ यूं सीन होगा ऐसे, जैसे मान लो बच्चों यहां पे आप कह सकते हैं ये जो देख रहे हो इस तरीके से यूं, ये अपने सामने क्या है, मार्केंशिया है। फिर इसके बाद में इस तरीके से हम कह सकते हैं कि फॉर्मेशन किसका होगा, फुट सीटा और कैप्सूल का। ठीक है, ये क्या हो गया, फुट, ये कौन है, सीटा, और ये बच्चों यहां पर कौन है, कैप्सूल। और ये जो आप यहां पर देख रहे हो क्या है, these are rhizoids. तो याद रखना ब्रायोफाइटा के अंदर मेन बॉडी कैसी होती है, एन, उस पर डिपेंडेंट क्या होती है, टू एन बॉडी होती है। तो देखो बच्चों राइजोइड कैसा हो गया, राइजोइड यहां पे आप कह सकते हैं एन में आ गया, फुट किस में आ गया, फुट ऊपर की तरफ आ गया, स्पोरोफाइट में आ गया। फुट कैसा हो गया, टू वन। कैप्सूल भी किस में आ गया, टू वन में। सीटा भी किस में आ गया, टू वन में। राइजोइड किस में आता है, एन में। लीफ और ब्रायोफाइट्स, बच्चों लीफ और ब्रायोफाइट जो है ये आप यहां पर कह सकते हैं मोस के बारे में डिस्कशन चल रहा है। मोस में होती है लीफ लाइक स्ट्रक्चर, मोस में क्या होता है? लीफ लाइक स्ट्रक्चर। और ये जो मोस में लीफ लाइक स्ट्रक्चर है वो भी आप कह सकते हैं, अ, मेन बॉडी का पार्ट है, वो भी एन बॉडी का पार्ट है। तो बच्चों ये भी एन हो गया। आर्किगोनिया एंड आर्किगोनियोफोर, आर्किगोनियोफोर जो है अपन कह सकते हैं बच्चों वो भी एन होगा। सीटा कैसा हो गया? टू वन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। राइजोइड एंड जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, जो लीफ ऑफ ब्रायोफाइट्स है, दोनों कैसी होती है? गेमेटोफाइट फेज है, दोनों हैप्लोइड फेज है, दोनों एन फेज है। तो आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। आगे देखें, पत्ती में मोटी क्यूटिकल तथा गर्तीय रंध्र निम्न का लक्षण है। Thick cuticle and sunken stomata in leaf are character of following. तो याद रखना बच्चों, यहाँ पे एक तो लाइकेन है, gymnosperm, algae, bryophyte, lichen, bryophyte और एल्गी, इन तीनों के अंदर बच्चों लीफ एब्सेंट होती है। ब्रायोफाइटा में लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है, ट्रू लीफ नहीं होती। याद रखना जिम्नोस्पर्म जो होता है, ये जिम्नोस्पर्म आप कह सकते हैं जीरोफाइट कैरेक्टर शो करता है। और जीरोफाइट कैरेक्टर क्या होगा? जिसके अंदर जो वाटर का लॉस होता है, इस वाटर के लॉस को रिड्यूस किया जा सके, ठीक है, ये जीरोफाइटिक कंडीशन शो करेगा। और जीरोफाइटिक कंडीशन में वाटर का लॉस कम होगा। बच्चों वाटर का लॉस तब कम होगा जब आप कह सकते हैं क्यूटिकल कैसी होगी, ठीक होगी, स्टोमेटा संकन होगा, गर्त के अंदर, गड्ढे के अंदर स्टोमेटा होगा, ताकि जो लाइट है वो सीधे इसके ऊपर नहीं गिरे और ट्रांसपिरेशन भी कम हो जाए, वाटर का लॉस कम हो जाए। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। ओके, इसके बाद में नेक्स्ट आगे कंडीशन देखें। श्वसनी मूल किसमें दिखाई देती है? न्यूमेटोफोर्स आर सीन इन, बच्चों एनसीईआरटी की लाइन है। रेस्पिरेटरी रूट के अंदर यहाँ पर अगर हम कंडीशन देखें that what is respiratory root, तो आप यहाँ कह सकते हैं जैसे कुछ प्लांट ऐसे हुआ करते हैं जो बच्चों, अ, मार्श एरिया में होते हैं, जो कौन से एरिया में होते हैं, इस तरीके से मार्श एरिया में होते हैं। और मार्श एरिया के अंदर ये जो आप इस तरीके से प्लांट्स देख रहे हो, देखो बच्चों इनमें ये जो रूट्स है ना, इन्हें को हम लोग बोलते हैं रेस्पिरेटरी रूट, ठीक है भाई। मडी एरिया में, मार्श एरिया में ऑक्सीजन नहीं होती तो रूट का कुछ पार्ट बाहर निकलता है ताकि एनवायरमेंट से बच्चों क्या कर ले, ताकि एनवायरमेंट से ऑक्सीजन को सक कर ले, ठीक है। इन्हें बोलते हैं हम लोग न्यूमेटोफोर। ये कौन से प्लांट में होते हैं? जो मार्श एरिया में है, जो दलदल वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। जैसे यहाँ पे कौन सा हो गया, आप कह सकते हैं राइजोफोरिया हो गया। राइजोफोरा है, बेनियन ट्री नहीं होता, कैरेट नहीं होता और टर्निप नहीं होता। आंसर फर्स्ट ऑप्शन है। इसके बाद में नेक्स्ट आगे बात करें, निम्न में से कौन सा एकांतरित पर्ण विन्यास का उदाहरण नहीं है? Which of the following is not an example of alternate phyllotaxy. देखिए बड़े ध्यान से, अगर बच्चों आप अल्टरनेट फाइलोटैक्सी की बात करें इस तरीके से, एक नोड पर एक ही लीफ होती है, तो हम कह सकते हैं यहां पर जैसे, अ, चाइना रोज, मस्टर्ड और सनफ्लावर, ये तीनों जो है, ये तीनों बच्चों किसको शो करते हैं? तीनों शो करते हैं अल्टरनेट को। और जो कैलाट्रोपिस होता है ये बच्चों अपोजिट टाइप का, अपोजिट टाइप की जो फाइलोटैक्सी है उसको शो करता है। अपोजिट के अंदर क्या होगा, इस तरीके से आप कह सकते हैं लीफ निकलती है एक नोड से दो लीफ, दोनों अपोजिट डायरेक्शन के अंदर। तो बच्चों आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60 की बात करते हैं। दिया गया सूत्र प्रदर्शित करता है the given floral formula describe. देखो बच्चों यहाँ पे जो फॉर्मूला है इस तरीके से ब्रैकेट यहाँ पर है, रेडियल सिमेट्री है, बाइसेक्सुअल है, ये पेटल है, एंड्रोशियम गाइनोशियम है। तो ये जो बेसिकली, अ, फॉर्मूला है वो कौन सी फैमिली का है? ये बच्चों यहाँ पर लिलियसी फैमिली का, अ, फॉर्मूला है। और लिलियसी फैमिली का जो फॉर्मूला है इसके अंदर एग्जाम्पल कौन सा आ गया, एस्पेरेगस आ गया, एस्पेरेगस आ गया। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। 61, कक्षीय कलिका किसके निर्माण की क्षमता रखती है? Axillary buds are capable of forming. देखो बच्चों जैसे मान लो इस तरीके से अपने सामने कोई शूट है, तो शूट के अंदर यहां पर पाई जाती है एक्सिलरी बड। इससे या तो फॉर्मेशन किसका होगा, ब्रांच का, या बच्चों फॉर्मेशन किसका होगा, किसी फ्लावर का। बेसिकली एक्सिलरी, एक्सिलरी बड क्या है, ये जो अपने सामने शूट एपेक्स था, शूट एपेक्स का कुछ part left behind, shoot apex का कुछ पार्ट पीछे रह जाता है और बच्चों पेरिफेरल वो साइडों में आ जाता है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं एक्सिलरी बड। ठीक है, इससे या तो फॉर्मेशन होगा ब्रांच का या फॉर्मेशन किसका होगा, फ्लावर का। रूट का शूट का फॉर्मेशन ये कर नहीं सकती। एपिकल शूट एंड फ्रूट, बच्चों एपिकल शूट का तो ये पार्ट है, नहीं कि ये एपिकल शूट का फॉर्मेशन करती है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। Then after 62, Casparian strips are present in. बच्चों कैस्पेरियन स्ट्रिप्स कहाँ होती है, तो याद रखना कैस्पेरियन स्ट्रिप्स जो हुआ करती है बेसिकली एंडोडर्मिस में होती है, एपिडर्मिस में है, पेरिसाइकल में या कॉर्टेक्स में है। Then हम कह सकते हैं कि जो कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती है ये बच्चों पहली बात तो रूट में होती है, और रूट के अंदर भी किसके अंदर, जो एंडोडर्मिस है इस एंडोडर्मिस के अंदर अवेलेबल होती है। ठीक है, और कैस्पेरियन स्ट्रिप्स के अंदर किसका डिपोजिशन होगा, आप कह सकते हैं कि जो सुबेरिन है इस सुबेरिन का डिपोजिशन होगा। तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया, आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन।
63 दिया गया अनुदैर्ध्य काट किसको प्रदर्शित करता है? The given transverse section is of. देखें इस डायग्राम में, इस क्वेश्चन के अंदर एनसीईआरटी का जो डायग्राम है वो बच्चों हमने लिया है, वो स्कैन किया है, और एग्जाम में डायग्राम्स अगर आते हैं तो एनसीईआरटी के आते हैं। तो यहां पर देखो, पहली बात तो आप देख रहे हैं कि ये जाइलम है और ये बच्चों यहाँ पर फ्लोएम है। तो देखो जाइलम फ्लोएम जो है वो डिफरेंट डिफरेंट रेडियस पर हो गए, इसका मतलब ये एक रेडियल टाइप की रेडियल टाइप का अरेंजमेंट हो गया, और जाइलम फ्लोएम का डिफरेंट डिफरेंट रेडियस पर होना, ये कंडीशन सिर्फ और सिर्फ किसमें होती है, रूट में होती है। फिर देखो बच्चों यहाँ पे चार जाइलम है और चार फ्लोएम है, इस तरीके से वेस्कुलर बंडल का चार होना, ये कैरेक्टर किसका होता है, डाइकोट का होता है। अगर मोनोकोट होता तो वहां पर आप कह सकते हैं वेस्कुलर बंडल सिक्स या मोर देन सिक्स होते हैं। तो यहाँ पे डाइकोट रूट का एग्जांपल है, तो आंसर इसका हो गया डाइकोट रूट। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन। 64 कोर्क एधा को निम्न नाम से भी जाना जाता है। The cork cambium is also called. बिल्कुल जैसे मान लो बच्चों कोर कैम्बियम जो होता है, इस कोर कैम्बियम को हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग कहेंगे फेलोजन। क्या कहेंगे इसको, फेलोजन। और कोर कैम्बियम से फॉर्मेशन किसका होगा, एक तो कोर का फॉर्मेशन होगा और एक सेकेंडरी कॉर्टेक्स का फॉर्मेशन होगा। कोर को आप लोग क्या कहोगे, फेलम, और सेकेंडरी कॉर्टेक्स को आप लोग क्या कहोगे, फेलोडर्म। तो देखो कोर कैम्बियम यहां पर क्या हो गया, फेलोजन। आंसर यहां पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। साइनोबैक्टीरिया में पाई जाने वाली झिल्ली युक्त संरचना जिसमें वर्णक पाए जाते हैं वे है membranous structure found in cyanobacteria which contain pigments. तो देखो बच्चों अपन कह सकते हैं इसमें पिगमेंट्स जो है वो कौन से साइनोबैक्टीरिया जो है उसमें कहाँ अवेलेबल होते हैं, तो हम कह सकते हैं बच्चों साइनोफाइसिन पार्टिकल नो, ये तो इंक्लूजन बॉडी है। फॉस्फेट कण इंक्लूजन बॉडी है, गैस वैक्यूल इंक्लूजन बॉडी है। करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। याद रखना cyanophycin granule and gas vacuole, ये बच्चों एग्जाम्पल है इंक्लूजन बॉडी के। क्रोमेटोफोर जो है आप कह सकते हैं कि इसमें जो सेल मेम्ब्रेन है इसका जो एक्सटेंशन होता है इस तरीके से बच्चों, इस एक्सटेंशन को बोलते हैं हम लोग क्रोमेटोफोर, और इसके अंदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट पाए जाते हैं। सेल मेम्ब्रेन के अंदर जो इनफोल्डिंग है वो तो था मेसोसोम, और इसका एक्सटेंशन जो है वो यहाँ पे है क्रोमेटोफोर। आंसर इसका एग्जाम्पल साइनोबैक्टीरिया में से, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हो गया कौन सा ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 166, ओमनी सेलुला ई सेलुला अर्थात नई कोशिकाएं पूर्व में उपस्थित कोशिकाओं से उत्पन्न होती है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया था?
ठीक है, omnis cellula e cellula, new cells are arised from pre existing cells, this statement was given by. ये बच्चों क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार आ चुका है और हम इस क्वेश्चन को छोड़ नहीं सकते, तो जबरदस्ती मन मार के मैंने क्वेश्चन दिया ही है ये, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में काफी बार आ चुका है और अब भी आ सकता है, नो डाउट। ठीक है, तो बच्चों आपको पता है कि श्लाइडेन स्वान ने दिया था सेल थ्योरी, लेकिन उसमें जो ड्रॉबैक था कि how new cells are arised, उसको जो है वो क्योर किया था किसने, रुडोल्फ विर्चो ने किया था। तो याद रखना रुडोल्फ विर्चो ने सबसे पहले क्या बताया था कि सेल डिवीजन होता है, न्यू सेल्स जो है वो कहां से आती है, पहले वाले सेल से आती है। तो आंसर यहां पे हो गया सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, लाइसोसोम्स इसके रिजर्वर्स है, भंडारगृह है। Lysosomes are reservoirs, store house of. तो देखो बच्चों डाइजेस्टिव एंजाइम जो है अपन कह सकते हैं वो किसमें होते हैं, लाइसोसोम के अंदर होते हैं। ऑक्सीडेटिव एंजाइम जो है वो बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होंगे। सिक्रेटरी ग्लाइकोप्रोटीन ये गोल्जी बॉडी के अंदर होते हैं। आरएनए एंड प्रोटीन ये बच्चों आप कह सकते हैं गोल्जी माइटोकॉन्ड्रिया में हो सकते हैं, क्लोरोप्लास्ट में हो सकते हैं एंड न्यूक्लियस के अंदर भी हो सकते हैं। तो डाइजेस्टिव एंजाइम जो है वो याद रखना कहां पर पाए जाते हैं, लाइसोसोम के अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, पामिटिक एसिड और अरेकिडोनिक एसिड में कितने कार्बन है? बच्चों पामिटिक एसिड की बात अपन यहां पे करें, पामिटिक एसिड और एरेकिडोनिक एसिड ये बच्चों यहां पे आप कह सकते हैं सैचुरेटेड फैटी एसिड का एग्जाम्पल है और ये जो है वो हम कह सकते हैं अनसेचुरेटेड फैटी एसिड का एग्जाम्पल है। बच्चों इसमें होते हैं 16 कार्बन विद COH group, यहां कितने कार्बन है, 20 carbon, 20 carbon with COH group. तो याद रखना इसमें नंबर ऑफ कार्बन कितने होते हैं, 16 एंड 20 कार्बन है किसके अंदर, पामिटिक एसिड के अंदर एंड अरेकिडोनिक एसिड के अंदर। समझे यहां पे कंडीशन है, लेकिन विद कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर बच्चों एग्जाम में विदाउट कार्बोक्सिलिक एसिड पूछ लेता तो फिर आप 14 और 19 करते। देन यहां पे आपको पूरा पूछा हुआ है तो आंसर यहां पे सेकंड ऑप्शन हो गया। 69 इनुलिन है, इनुलिन इज, तो याद रखना इनुलिन जो है बच्चों फ्रक्टोज का पॉलीमर है, ग्लूकोज का पॉलीमर ये नहीं है, इसका भी पॉलीमर नहीं है, इसका पॉलीमर नहीं है। तो याद रखना बच्चों इनुलिन क्या है, इनुलिन जो है वो आप कह सकते हैं फ्रक्टोज का होमोपॉलीमर है। ये क्या होता है, होमोपॉलीमर, किसका, फ्रक्टोज का है। एनसीईआरटी की लाइन है। ग्लूकोज का बच्चों पॉलीमर कौन है, जैसे मान लो स्टार्च हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, सेलुलोज हो गया। पॉलीमर ऑफ फैट, बच्चों फैट जो है इसमें पॉलीमर बनता ही नहीं है। पॉलीमर ऑफ एमिनो एसिड, ये बच्चों यहां पे कौन होता है, प्रोटीन होता है। तो आंसर यहां पे हो गया first option. Next question number 70, कोशिका चक्र का सही क्रम है the correct sequence of cell cycle. बच्चों सेल साइकिल में सबसे पहले देखो एनसीईआरटी Best क्वेश्चन है, सेल साइकिल में सबसे पहले क्या आता है? जी वन, उसके बाद में एस, उसके बाद में जी टू, उसके बाद में एम फेज। बाकी तो यहाँ पे बच्चों आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन ही हो गया, ये गलत हो गया, यहाँ पर ये गलत हो गया, एस फेज पहले आती नहीं है, तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71, कुछ कशेरुकी प्राणियों के अंडकों में अर्धसूत्री फर्स्ट की कौन सी अवस्था महीनों या वर्षों बाद समाप्त होती है? In oocyte of some vertebrates the stage of meiosis first that can last for months और ईयर्स वुड बी। तो अपन यहां देखो बच्चों कह सकते हैं कि, अ, डिप्लोटीन फेज जो होती है, ये डिप्लोटीन फेज जो हुआ करती है, ये कुछ वर्टिब्रेट्स में जो फीमेल वगैरह होते हैं उनमें जो ऊसाइट्स होती है, जब उसका फॉर्मेशन आप कह सकते हैं एम्ब्रियोनिक फॉर्म में हो जाता है, तो बच्चों डिप्लोटीन जो होती है उस फेज में आके डिवीजन एक बार स्टॉप हो जाता है, फिर जब वो फीमेल 12 13 14 साल की होती है तो उसके बाद में डिवीजन कंटिन्यू होता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। एनसीईआरटी की लाइन दे रखी अपने। 72, the homologous chromosomes separate in which stage of meiosis. देखो बच्चों अगर मैं होमोलोगस क्रोमोसोम की बात करूं तो होमोलोगस क्रोमोसोम का जो सेपरेशन है वो बच्चों होता है एनाफेज के फर्स्ट में, जहां एक क्रोमोसोम जाएगा ऊपर वाले पोल की तरफ, दूसरा क्रोमोसोम जाएगा नीचे वाले पोल की तरफ। तो देखो यहाँ पे होमोलोगस क्रोमोसोम का जो सेपरेशन है वो एनाफेज फर्स्ट में होगा, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर सेपरेशन होगा। आंसर इसका हो गया एनाफेज फर्स्ट, थर्ड ऑप्शन हो गया। आवश्यक तत्व है, एसेंशियल एलिमेंट्स आर, तो कौन से एलिमेंट्स है जो एसेंशियल होते हैं? Not required for normal reproduction, बच्चों रॉन्ग स्टेटमेंट है। एसेंशियल एलिमेंट जो होता है वो रिप्रोडक्शन और वेजिटेटिव ग्रोथ दोनों के लिए रिक्वायरमेंट होता है। Not replaced by other element, ये बच्चों बिल्कुल सही है। एसेंशियल एलिमेंट वो है जिसके फंक्शन को कोई दूसरा एलिमेंट जो है वो रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है। एसेंशियल का मतलब ही क्या है कि इसका function of essential element can not be replaced by any other type of element. Indirectly involve in metabolism, no बच्चों याद रखना एसेंशियल एलिमेंट जो होता है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व किसमें होगा? मेटाबॉलिज्म के अंदर होगा। Required only in those metabolic process which lead to increase in cytoplasmic mass, ऐसा बच्चों यहाँ पे कुछ नहीं है, ओनली यहाँ पे नहीं आएगा। मेटाबॉलिक प्रोसेस चाहे कोई सी भी हो, सब में एसेंशियल एलिमेंट का रोल होगा। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट 74, नीचे दिए गए परिवहन तथा ए में चिन्हित संरचना की पहचान करो। ये देखो बच्चों, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो अपने सामने क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन, ये बच्चों एनसीईआरटी से उठाया हुआ क्वेश्चन है, आप सब जानेंगे मेरे ख्याल से, इतने आपसे मैं उम्मीद करता हूं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि मेम्ब्रेन है बच्चों, मेम्ब्रेन में क्या है, प्रोटीन है। और बेसिकली ये डायग्राम जो है वो इस चीज को शो कर रहा है कि प्रोटीन की हेल्प से, प्रोटीन की हेल्प से सबस्टांस मूव कर रहा है। और ये बच्चों एनसीईआरटी में डायग्राम किसका दे रखा है, जो सुसाध्य विसरण है, जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है, ये इसको शो करता है। और बच्चों यहाँ पर ये जो आप ए स्ट्रक्चर देख रहे हो वो क्या है, ये, ये यहाँ पे आप कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन बच्चों यहाँ पर ही हो गया। आंसर कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। एक बच्चों मैं आपसे बात यहाँ पे करना चाहूंगा कि सर इसका आंसर जो है वो फोर्थ भी तो हो सकता है। अगर बच्चों देखो प्रोटीन का यहाँ पे रोल है तो बिल्कुल मैं कह सकता हूं कि प्रोटीन का रोल फैसिलिटेटेड के अंदर भी होगा और एक्टिव ट्रांसपोर्ट के अंदर भी होगा। लेकिन देखो बच्चों यहाँ लिखा है ट्रांसपोर्ट पंप, और पंप जो है वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट में होगा। एक्टिव ट्रांसपोर्ट हमेशा low concentration to high concentration होगा। लेकिन देखो बच्चों ये कैसे हो रहा है, ये तो high concentration to low concentration हो रहा है। So it's not active transport, it's only facilitated diffusion. Okay, next question number 75, 175, during fixation of one molecule of CO2 by C3 plant, number of ATP and NADPH2 required are। देखो बच्चों अगर मैं C3 cycle की बात करता हूं तो C3 cycle में तीन स्टेप हैं। Number 1 fixation of CO2, number 2 reduction, number 3 regeneration. याद रखना फर्स्ट स्टेप के अंदर कोई एनर्जी का कंजप्शन नहीं होता। रिडक्शन के अंदर 2 ATP plus 2 NADPH2 का कंजप्शन होगा। रीजनरेशन के अंदर 1 ATP का कंजप्शन होगा। तो नेट यहां पे कंजप्शन किसका हो गया, आप कह सकते हैं 3 ATP plus 2 NADPH2। ये बच्चों यहां पे आंसर आ गया। तो आंसर यहां पे होगा कौन सा, first option. Okay, next question number हम बात इसमें करें, प्रकाश शोषण के पक्ष में है photo respiration is favoured by. बच्चों फोटो रेस्पिरेशन कैसा होता है, रुबिस्को एंजाइम जो है, याद रखना रुबिस्को एंजाइम का डबल नेचर होता है, रुबिस्को एंजाइम का डबल नेचर होता है। रुबिस्को एंजाइम जो हुआ करता है, अपन कह सकते हैं इसके अंदर रुबिस्को एंजाइम जो हुआ करता है वो O2 से भी रिएक्शन करेगा और CO2 से भी रिएक्शन करेगा, जो ज्यादा अमाउंट में है उससे रिएक्शन करेगा। तो याद रखना हाई O2 concentration बिल्कुल सही है, लो CO2 concentration, अगर CO2 लो है और बच्चों O2 यहाँ पे हाई है तो इस सिचुएशन के अंदर किससे रिएक्शन करेगा, ये O2 से रिएक्शन करेगा। Low light and low O2, Low O2, presence of Kranz anatomy. बच्चों क्रेंज एनाटॉमी का मतलब सी फोर प्लांट हो गया, और याद रखना सी फोर प्लांट के अंदर जो फोटो रेस्पिरेशन होगा, ये फोटो रेस्पिरेशन क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो इसका सिर्फ और सिर्फ कौन सा आंसर जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन यहां पे करेक्ट होगा कि हाई O2 concentration और लो CO2 concentration. Krebs चक्र में एक चक्र के दौरान CO2 की कितनी अणु मुक्त संख्या होती है? During one turn of Krebs cycle number of CO2। बच्चों अगर क्रेब्स साइकिल की बात मैं यहां पे करूं तो याद रखना क्रेब्स साइकिल में शुरुआत होती है फोर कार्बन कंपाउंड से, उसके बाद बन जाता है सिक्स कार्बन कंपाउंड, उसके बाद बनता है फाइव कार्बन कंपाउंड, उसके बाद क्या बन जाता है वापस फोर कार्बन कंपाउंड। तो देखो यहां तो CO2 का क्या होता है, एडिशन होता है, यहां तो क्या होगा CO2 का एडिशन होगा। किस फॉर्म में होगा, आप कह सकते हैं एसिटाइल कोएंजाइम ए के फॉर्म में होगा कार्बन का एडिशन, सॉरी। सिक्स से फाइव, तो देखो एक तो CO2 यहां निकल गई, फाइव से फोर एक CO2 यहां निकल गई। ये बच्चों यहां पर होता है आप कह सकते हैं अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। तो याद रखना एक क्रेब्स साइकिल में दो CO2 बाहर निकलती है, तो आंसर यहां पे हो गया कौन सा, फोर्थ ऑप्शन। तो बच्चों 177 में आंसर यहां पे कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। ओके आगे देखें, इसके बाद में नेक्स्ट आरक्यू श्वसनी गुणांक परिभाषित किया जा सकता है। आरक्यू is defined as, बच्चों आरक्यू का मतलब यहाँ पे है जैसे रेस्पिरेशन जो होता है उस रेस्पिरेशन के अंदर हम लोग कह सकते हैं O2 तो बच्चों क्या होती है, यूज होती है, और बाहर क्या निकलती है CO2। तो निकलने वाली CO2 upon taking O2, याद रखना released evolved CO2 upon consumed O2। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि वॉल्यूम ऑफ, अ, CO2 evolved बिल्कुल सही है, वॉल्यूम ऑफ O2 consume बिल्कुल सही है। तो आंसर बच्चों यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन हो गया, O2 जो है ठीक है, यहाँ पे O2 ऊपर नहीं आती है, और यहाँ पे आप कह सकते हैं कि O2 evolve नहीं होती है, यहाँ पर भी O2 जो है ऊपर नहीं आएगा, ठीक है, इवोल्व नहीं होगी। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 79 number question, which one is more correct in reference of asexual reproduction. पादपों के अलैंगिक जनन के संबंध में कौन सा एक अधिक सही है? देखो बच्चों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाई पेरेंटल नहीं होता है, इसमें खाली एक ही पेरेंट का रोल होता है, इसमें सिर्फ आप कह सकते हैं एक ही पेरेंट का रोल होता है। तो बाय आने से यहां पर रॉन्ग हो गया। कॉम्प्लेक्स प्रोसेस नहीं है, ये काफी, अ, सिंपल प्रोसेस है, स्लो प्रोसेस नहीं है, रैपिड प्रोसेस है। तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। Okay, next question number 80, sporopollenin is secreted by. बच्चों याद रखना पोलन ग्रेन में जो चारों तरफ स्पोरोपोलेनिन है जो कि एक्साइन में होता है, वो कहां से आता है, वो एज ए न्यूट्रिशन आप कह सकते हैं टेपिटम से आता है। तो आंसर इसका कौन सा हो गया, टेपिटम हो गया। Next question number 181, During the entry of pollen tube into embryo sac, the male gametes are released in cytoplasm of. जैसे मान लो इस तरीके से बच्चों अपने सामने एम्ब्रियो सेक होता है, ये आप कह सकते हैं क्या है, एम्ब्रियो सेक है। तो पोलन ट्यूब की जो बच्चों एंट्री है वो इस तरीके से सिनर्जिड सेल में होती है, और जैसे ही पोलन ट्यूब की एंट्री सिनर्जिड सेल में होती है तो सिनर्जिड सेल फट जाती है और उसका साइटोप्लाज्म जो होता है वहां पे क्या छोड़ देते हैं हम लोग, मतलब पोलन ट्यूब क्या छोड़ देती है, मेल गैमेट छोड़ देती है। तो आंसर इसका हो गया, अ, सहायक कोशिका सिनर्जिड सेल। ठीक है, ये अपने सामने कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82, वायु परागित पुष्प है, विंड पोलिनेटेड फ्लावर्स are. तो याद रखना, अ, विंड से अगर पोलिनेशन हो रहा है तो बच्चों फ्लावर कैसे होते हैं, स्मॉल होते हैं, क्योंकि लार्ज अगर फ्लावर हुआ तो उसमें इंसेक्ट आ जाएगा, ब्राइट कलर नहीं होगा। अ, आप कह सकते हैं ब्राइट कलर होने से क्या होता है, फिर वहां पे इंसेक्ट आ जाएगा, वो अट्रैक्ट हो जाएगा और फिर पोलिनेशन इंसेक्ट से हो जाएगा, तो विंड से कैसे होगा। Producing large number of pollen grain से बिल्कुल सही है, स्मॉल ठीक है, producing large number of dry pollen बिल्कुल सही है। याद रखना बच्चों पोलन जो है वो ड्राई होना जरूरी है, अगर वो स्टिकी टाइप का हो गया तो फिर वो फ्लावर से उतरेगा नहीं, या मैं कह सकता हूं फिर वो इंसेक्ट के स्टिक हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो आंसर इसका कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। नेक्टर होने से गलत हो गया ये, ठीक है, और लार्ज कभी हो नहीं सकता इसके अंदर, नेक्टर बच्चों कभी नहीं होगा जिसमें विंड पोलिनेशन होता है। नेक्स्ट 83, यदि एक बीजाणुद्भिद एक लिंगाश्री पादप में two one is equal to ten गुणसूत्र संख्या है तो बताइए। If a sporophyte monoecious plant has two one is equal to 10 number of chromosomes, then find out. तो देखो बच्चों यहाँ पे टू वन जो है वो कितना हो गया, 10 हो गया, ठीक है। प्लांट कैसा है, स्पोरोफाइट प्लांट है। तो बताओ बच्चों यहाँ पे n is equal to कितना हो गया, 5 हो गया। Number of chromosome in endosperm, बच्चों एंडोस्पर्म कैसा होता है, थ्री एन, एग सेल कैसी होती है, एन, पोलर सेल तो टू एन है पर पोलर न्यूक्लियाई कैसा होता है, एन। तो याद रखना अगर n is equal to five है तो थ्री एन कितना हो गया, 15, ये भी 5, ये भी 5। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। आंसर कौन सा हो गया यहाँ पर, थर्ड ऑप्शन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84, दिए गए चित्र में बी को पहचानिए। In given diagram identify the B. तो देखो बच्चों यहाँ पे मैं बात करूं, बी जो है ये अपने सामने बच्चों यहाँ पर बी है, ये बेसिकली कौन सी प्रोटीन है, ये एच वन प्रोटीन है, ठीक है। ये बच्चों यहाँ पे क्या हो गया, ये यहाँ पे है हिस्टोन ऑक्टामर, ये बच्चों कौन है, डीएनए है। और यहाँ पर बी की बात अगर आप कर रहे हो तो बताओ बी कौन है, बी यहाँ पे एच वन हिस्टोन है। बी कौन है, बी यहाँ पे एच वन हिस्टोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85, डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है, इसके बारे में सुस्पष्ट प्रमाण किनके प्रयोगों से प्राप्त हुआ? The unequal the unequivocal proof that DNA is the genetic material come from the experiment of. याद रखना हर्षे और चेस ने अपने कोशिश की थी लेकिन बच्चों वो सक्सेसफुल नहीं रहा, सॉरी ग्रिफिथ ने की थी, सक्सेसफुल नहीं रहा। हर्षे और चेस जो है बच्चों उन्होंने सबसे पहले आप कह सकते हैं फॉस्फोरस जो है 32 और सल्फर 35, इन दोनों का यूज किया था बैक्टीरियोफेज के अंदर।
और इन पर यूज करने के बाद उन्होंने बताया था कि बिल्कुल जो डीएनए है वो एक जेनेटिक मटेरियल है, ये हम लोग साबित कर सकते हैं हर्षे और चेज के एक्सपेरिमेंट से। आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट 86, प्रतिकृति के बारे में कौन सा गलत है? Which is incorrect about replication. याद रखना रेप्लिकेशन के बारे में कौन सा गलत है? ऊर्जा की दृष्टि से ये एक महँगी प्रक्रिया है। Energetically replication is a very expensive process. अब देखो बच्चों ये लाइन एनसीईआरटी में है, याद रखना रेप्लिकेशन एनर्जी की आप कह सकते हैं बेसिस के ऊपर काफी एक्सपेंसिव है। तभी तो जब डीएनए की दोनों चेन खुली थी तो एक साथ ओपन नहीं होती है, because अगर एक साथ आपको अनवाइंडिंग करानी है तो उसके लिए लॉट ऑफ एनर्जी का कंजप्शन होता है जो सेल में एट ए टाइम अवेलेबल नहीं होता। तो काफी एक्सपेंसिव प्रोसेस है on the basis of energy. Semi conservative बिल्कुल अपन कह सकते हैं बच्चों डीएनए का रेप्लिकेशन कैसा होता है, सेमी कंजर्वेटिव है। बनने वाला जो डीएनए है उसमें एक स्ट्रैंड ओल्ड और एक स्ट्रैंड न्यू होता है। सेमी डिसकंटिन्यूअस है, बिल्कुल इट इज कंटिन्यूअस नहीं बच्चों। डीएनए का जो रेप्लिकेशन है मेनली अपन यहां पर कह सकते हैं कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन है वो बच्चों सेमी डिसकंटिन्यूअस होता है, कंटिन्यूअस नहीं होता है। हालांकि कंटिन्यूअस रेप्लिकेशन जो है वो भी समटाइम पॉसिबल होता है, ठीक है। यहां पर देखो बच्चों जो कंटिन्यूअस है वो भी कभी-कभी हो सकता है, लेकिन मेनली बच्चों यहाँ पे कैसा होगा, डिसकंटिन्यू होगा। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन, ठीक है। कंटिन्यूअस रेयरली होता है, मेनली कैसा होता है, सेमी डिसकंटिन्यूअस होता है। ओके, नेक्स्ट आगे बात करें इसमें क्वेश्चन नंबर 187, देखिए निम्न में से कौन सा हर्षे तथा चेस परीक्षण के चरणों का सही अनुक्रम है, which is the correct sequence of Hershey and Chase experiment step. तो देखो बच्चों हर्षे चेस का जो एक्सपेरिमेंट था सबसे पहले इसमें आता है इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के बाद में आता है ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग के बाद में क्या आता है सेंट्रीफ्यूगेशन। सबसे पहले जो बैक्टीरियोफेज है वो अपना डीएनए डालता है बैक्टीरिया के अंदर, इन्फेक्शन कॉज करता है। उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं इसमें ब्लेंडिंग शो कर देते हैं, फिर इसके बाद में क्या होता है सेंट्रीफ्यूगेशन। तो आंसर यहाँ पे हो गया सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट इसके बाद में 188 कौन सा रोध प्रकूट है, विच इज स्टॉप कोडोन। ये बच्चों बहुत प्यारा क्वेश्चन है, आप ध्यान देना। याद रखना एमआरएनए जो होता है, इस एमआरएनए के अंदर जो कोडोन है वो कैसे होते हैं, फाइव डैश टू थ्री डैश होते हैं, ठीक है। तो याद रखना इसमें U A A, U A G, U G A, ये बच्चों स्टॉप कोडोन है। देखो ऑप्शन में आपको फाइव टू थ्री और थ्री टू फाइव दे रखा है, तो फाइव टू थ्री अगर मैं बात करूं यहां पर तो देखो ये दे रखा है ए यू जी, ये बच्चों रॉन्ग है, ये तो स्टार्ट कोडोन है। फिर है थ्री डैश से फाइव डैश यू ए जी, तो उल्टा पढ़ो इसको, U A G, U A G, ये बच्चों यहाँ पे रॉन्ग हो गया। Three dash to five dash A G U, तो देखो बच्चों ए जी यू बिल्कुल ये यहाँ पे क्या हो गया, आप कह सकते हैं करेक्ट आंसर है, तो correct answer is third option, ठीक है। ये बच्चों यहाँ पे क्या स्टॉप कोडोन है, याद रखना थ्री डैश टू फाइव डैश आने से इसकी सीक्वेंस जो है वो बदल जाएगी। बहुत अजीज क्वेश्चन है ये, तो आंसर यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हो गया। ओके, नेक्स्ट 89, लैक ओपेरॉन किसका उदाहरण है? Lac operon is the example of. बच्चों लैक ओपेरॉन का मतलब होता है कि आपके सामने जेड, वाई और ए है और वहां पर जो लैक्टोज है उसकी एंट्री होती है, तो लैक्टोज की एंट्री होने से वो चालू हो जाता है, लैक ओपेरॉन इंड्यूस हो जाता है। तो ये किसका एग्जाम्पल है? आप कह सकते हैं इंड्यूसिबल ओपेरॉन का क्या है, ये एग्जाम्पल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 190, लैक्टिक अम्ल जीवाणु का मुख्य कार्य है। The main function of lactic acid bacteria is. याद रखना लैक्टिक लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जो है वो डिजीज कोज नहीं करता, बल्कि डिजीज कोज करने वाले जो पैथोजेंस होते हैं उनको किल करता है। कन्वर्ट मिल्क इनटू कर्ड, बिल्कुल सही है। प्रोड्यूस एंटीबायोटिक, बच्चों एंटीबायोटिक कभी लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से नहीं निकलती है, तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। 191, सोनालिका और कल्याण सोना निम्न पौधे की अर्धवामन किस्में हैं। Sonalika and Kalyan Sona are semi dwarf varieties of following plant. तो बच्चों दोनों जो आप कह सकते हो वीट की वैरायटी यहां पर है, ठीक है, एनसीईआरटी की लाइन है ये, सेमी ड्वार्फ वैरायटी है। बच्चों सेमी ड्वार्फ का मतलब इनकी प्रोडक्टिविटी क्या होती है? हाई, और इसमें रेजिस्टेंस भी क्या होता है? हाई। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 192, 192 क्या है? निम्न में से कौन सा, कौन सी पोषी कोशिका में डीएनए स्थानांतरण की विधि जंतु कोशिकाओं के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? Which of the following method of DNA transfer into host cell is best suitable for animal cell? बच्चों एनिमल सेल की बात यहाँ पे की जा रही है। हीट शॉक मेथड किसके लिए होता है? बैक्टीरिया के लिए होता है। बायोलिस्टिक मेथड किसके लिए है? प्लांट के लिए है। माइक्रो इंजेक्शन किसके लिए होता है? एनिमल के लिए होता है। जीन गन मेथड, एक ही बात यहाँ पर है, दोनों किसके लिए है? प्लांट के लिए एक ही चीज होती है। तो एनिमल के अंदर क्या करते हैं कि माइक्रो इंजेक्शन के थ्रू जो डीएनए है उसको हम लोग कहां पहुंचाते हैं? सीधा न्यूक्लियस के अंदर पहुंचाते हैं। नेक्स्ट 93 नंबर क्वेश्चन की बात करें, कौन सा पैलिंड्रोमिक अनुक्रम है? What is the palindromic sequence? बच्चों पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस की बात अगर मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूं तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस वो है जिसको एक डायरेक्शन में या तो 5 टू 3 या 3 टू 5 रीड करने में सेम सीक्वेंस आएगा। तो देखो G A A T C C, G G A T T C, ये देखो बच्चों सेम सीक्वेंस नहीं है, पैलिंड्रोमिक साइट नहीं है। A C C T T A, T T A G G T, ये बच्चों यहाँ पे रॉन्ग हो गया। G G A T C C, G G A T C C, बिल्कुल बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर है। A G G T C A, T G A C C T, तो यहाँ पर रॉन्ग हो गया। तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बच्चों यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हो गया। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब ये है जिसको या तो पढ़ लो आप 5 टू 3 या पढ़ लो 3 टू 5, सेम सीक्वेंस इसमें आने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 94, ये बात अपन इसमें करें। जेल विद्युत संचलन पर डीएनए खंड को देखा जाता है। DNA strands on a gel electrophoresis can seen by. तो याद रखना बच्चों, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो है इसके अंदर आप कह सकते हैं कि जो आ, हम लोग डीएनए को देखते हैं तो जो पहले डीएनए है उसको बच्चों हम लोग इथिडियम ब्रोमाइड से स्टेनिंग कर लेते हैं और अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस जो होती है हम इसका बच्चों क्या करते हैं इसमें यूज करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद में 95 पीसीआर में होने वाले पदों को व्यवस्थित करो। Arrange the steps that occur in PCR in sequence. तो बच्चों पीसीआर में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, डीनेचुरेशन करते हैं। 94 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर देकर डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट कर लेते हैं। उसके बाद में एनलिंग, एनलिंग के अंदर क्या करते हैं, जो दोनों प्राइमर है वो सेट होते हैं। फिर बच्चों यहाँ पे होगा एक्सटेंशन, मतलब टेक डीएनए पॉलीमरेज उन प्राइमर को बेस मानकर एक्सटेंशन कर देते हैं। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन। बेसिलस थुरिजेंसिस द्वारा उत्पादित विष प्रोटीन के लिए क्या सत्य है? Choose the correct option for the toxic protein produced by Bacillus thuringiensis. It act in acidic medium, it act in neutral medium, alkaline medium, alkaline medium. याद रखना बच्चों, टॉक्सिक प्रोटीन जो है ये बेसिलस थुरिजेंसिस के अंदर बनती है इनएक्टिव फॉर्म में, जो एल्कलाइन पीएच के अंदर क्या होती है, एक्टिव होती है। तो याद रखना फर्स्ट और स्टेटमेंट, सेकंड स्टेटमेंट तो गलत हो गया। बाइंड, इसके बाद में है bind to epithelial cells of foregut या epithelial cells of midgut. तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर कौन सा होगा, फोर्थ ऑप्शन आएगा। जो मिडगट होता है उससे बच्चों क्या करता है, ये एपिथेलियम सेल से रिएक्शन कर लेगा। ओके, तो बच्चों आंसर यहाँ पे हो गया फोर्थ ऑप्शन, एनसीईआरटी की लाइन है ये। 97 नंबर क्वेश्चन की बात करें, निम्न को सम्मिलित करो कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को। देखो बच्चों इकोलॉजी का क्वेश्चन है, याद रखना इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का हम लोग यूज करते हैं पार्टिकुलेट मैटर के लिए। 99.9% आप यहां पर कह सकते हैं जो पार्टिकल्स होते हैं एयर में जो कि हमारे लिए हार्मफुल होते हैं उनको हम बच्चों क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। स्क्रबर किसके लिए आता है, for remove sulphur dioxide. Catalytic converter किसके लिए आता है, अनब्रंट हाइड्रोकार्बन जो होता है जो काफी हार्मफुल होता है, ठीक है, उसको बच्चों आप कह सकते हैं ये कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ पे हो गया इस तरीके से मैचिंग हम कर लेते हैं। बच्चों ए में आ गया टू, बी में आ गया, बी में बच्चों क्या आ गया थर्ड, ए में टू, बी में थर्ड और सी में यहाँ पे क्या आ गया वन आ गया। आंसर यहाँ पे हो गया थर्ड ऑप्शन। कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को सम्मिलित कीजिए, match the column first and column second. याद रखना यहाँ पर है हाइपर सेलाइन लेगून, तो बच्चों हाइपर पीपीटी यहाँ पर दिया हुआ है, इसका मतलब पार्ट्स पर थाउजेंड, ठीक है बच्चों पीपीटी यहाँ पर दिया हुआ है तो हाइपर सेलाइन लेगून में कितना होता है, contain about 100 PPT. Fresh water में कितना होगा 5 पीपीटी, मेराइन वाटर में कितना होता है 30 से 35 पीपीटी। तो बच्चों आंसर यहाँ पे आ गया 1 2 3। तो इस तरीके से देखो बच्चों यहाँ पे एनसीईआरटी में डाटा दे रखा आपको, कि जो, अ, साल्ट है वो डिफरेंट टाइप के वाटर में डिफरेंट डिफरेंट होता है। 199, यदि एक पारिस्थितिकी तंत्र के उत्पादक स्तर पर प्रकाश ऊर्जा की 10,000 जूल मात्रा संरक्षित होती है तो शीर्ष मांसाहारियों में, देखो बच्चों शीर्ष यहाँ पे आ गया, को प्राप्त ऊर्जा की मात्रा कितनी होती है? If the amount of light energy conserved at the producer level of an ecosystem is 10,000 joule, then the energy reach to top carnivore will. तो देखो बच्चों पहले यहाँ पे क्या आता है प्लांट, उसके बाद में आप आके ऐसे हर्बिवोरस, उसके बाद में कार्निवोरस, उसके बाद में टॉप कार्निवोरस। ठीक है बच्चों, प्लांट में कितना है 10,000। According to Lindeman only 10% energy is transfer to next trophic level. तो 10,000 का 10% कितना हो गया 1000, 100 और 10। तो आंसर बच्चों यहाँ पे क्या आ गया 10 जूल आ गया। लास्ट क्वेश्चन 200, उत्पादकता जैव भार के उत्पादन की दर है जो प्रदर्शित करती है। Productivity is the rate of production of biomass expressed in term of. तो देखो बच्चों अगर हम प्रोडक्टिविटी की बात करना चाहे तो प्रोडक्टिविटी जो है उसका, अ, जो यूनिट है वो हम एनर्जी के फॉर्म में भी ले सकते हैं और बायोमास के फॉर्म में भी आप कह सकते हैं ले सकते हैं, वेट के फॉर्म में ले सकते हैं। तो ये क्या हो गया वेट के फॉर्म में किलो कैलोरी पर मीटर क्यूब बच्चों यहाँ रोंग हो गया। ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर बिल्कुल सही है, वेट के फॉर्म में है। Kilo calorie per metre square per year ये एनर्जी के फॉर्म में है। ग्राम पर ईयर स्क्वायर ये बच्चों यहाँ रोंग हो गया, तो आंसर इसका हो गया आप कह सकते हैं सेकंड एंड फोर। तो बच्चों 200 का जो करेक्ट आंसर वो कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन आप यहाँ पे कह सकते हो। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से एग्जाम के अंदर एग्जाम का बिल्कुल ये पीक टाइम चल रहा है, बिना मतलब हम लोग यहाँ पे आपको, अ, हर कोई क्वेश्चन नहीं दे रहे, बल्कि वही क्वेश्चन दे रहे हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड है, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होता है। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों आप 17 जुलाई 2022 को अपना सबसे Best दोगे। Thank you, God bless you.